जयपुर में कांग्रेस द्वारा चुनाव आयोग को शहर में लगे भगवा ध्वजों के खिलाफ दी गई शिकायत पत्र कांग्रेस की कलुषित मानसिकता को दर्शाता है। यह कहना है राजधानी जयपुर के सिविल लाइंस से विधायक गोपाल शर्मा का। जनता दरबार से खास बातचीत करते हुए विधायक शर्मा ने कहा कि ऐसा लगता है कांग्रेस मुगलों की मानसिकता से बाहर नहीं आ पा रही है और शायद यही वजह है कि बार बार कांग्रेसियों द्वारा भगवा का और सनातन संस्कृति और इसके चिन्हों का अपमान किया जा रहा है। आपको बता दें कि न सिर्फ भगवा ध्वज के अपमान बल्कि लोकसभा चुनाव से जुड़े कई मुद्दों पर गोपाल शर्मा ने बेबाकी से अपनी बात रखी है। आइए आपको भी सुनाते हैं।
सिविल लाइन विधायक और पत्रकार गोपाल शर्मा जी हमारे साथ इस समय मौजूद हैं। भाई साहब, अब से दो दिन बाद ही लोकसभा चुनाव आने हैं और जैसा कि आपको विदित है, अपने आप को राम का वंशज बताने वाले आज भगवा झंडों के पीछे पड़ गए हैं, उन्हें हटाने के उसमें पड़ गए हैं। क्या कहेंगे इस पर?
बहुत दुर्भाग्यपूर्ण घटना है कि कचरा पात्रों के अंदर भगवान राम के चित्र लगे हुए और भगवा झंडे और होर्डिंग्स बैनर वगैरह जिस तरह से लेकर के जाए जा रहे हैं, वैसा कभी देखने में नहीं आया। मुगलों के शासन में ऐसा हुआ होगा। और इसमें भूमिका शासन की नहीं है, इसमें उन निश्चित व्यक्तियों की भूमिका है जिन्होंने कांग्रेस के राज में माल खाया है, कांग्रेस के लगाए हुए लोग हैं। और शिकायत करने वाला कांग्रेस प्रत्याशी का सहविकर्ता, कार्रवाई करने वाला उनके लगाए हुए कुछ कर्मचारी अधिकारी पहले के। तो यह कार्रवाई एक षड्यंत्र के रूप में हुई है। उनको अगर लगता है कि भगवा रंग देखने से उनके वोट गिरते हैं, तो जब सूर्य उदय होता है तो भगवा रंग का ही होता है, शाम को जब अस्त होता है तो भगवा रंग का ही होता है। क्या वो सूर्यास्त और सूर्योदय को बदल देंगे? ये संभव नहीं है। पहली बार ऐसा हुआ, इस तरह की घटना दुखद है।
भाई साहब, क्या लगता है आपको कि कांग्रेस पार्टी एक तरीके से ब्राह्मणवाद या फिर जो राम के नाम को लेकर बहुत ज़्यादा भयभीत हो गई है? क्योंकि याद है हमें लोकसभा चुनाव में एक ब्राह्मण को टिकट दिया गया था, फिर उसका टिकट कैंसिल कर दिया गया।
देखिए, इसमें जाति का विषय नहीं है। कोई भी भारतीय भारतीय पहले है। जाति उसको आस्था के को बढ़ाने में सहायक होनी चाहिए। वो किसी भी चीज़ के बंटवारे के खिलाफ है। कांग्रेस ज़रूर मतलब ऐसी कोशिशें करती रही आज़ादी के बाद से ही, लेकिन उसका परिणाम क्या निकला कि आज अनेक बड़े बड़े राज्यों में कांग्रेस का कोई पिंडदान करने वाला भी नहीं है। ऐसी स्थिति के बावजूद अगर कांग्रेस इस तरह की भड़काऊ काम करती है, रामनवमी जैसे त्यौहार को समारोहिक रूप से मनाए जाने का विरोध करती है, तो ये दुर्भाग्यपूर्ण है।
और भाई साहब, एक भ्रामक प्रचार कांग्रेस की तरफ से किया जा रहा है संपूर्ण देश में। ये कहा जा रहा है कि अगर जो आदरणीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी कह रहे हैं अब की बार चार सौ पार, तो कांग्रेस की तरफ से प्रचार किया जा रहा है हर मंच पे, क्योंकि लोकसभा के लगभग लगभग हर क्षेत्र में हम लोग घूमे हैं, वहाँ से जो कांग्रेस प्रत्याशी हैं उनका भी इंटरव्यू लिया है, उनका ये कहना है और वो अपने लोगों को ये समझा रहे हैं कि अगर चार सौ पार आ गए तो ये संविधान बदल देंगे।
देखिए, जैसे मेरे को तो इनकी बुद्धि पर तरस आता है, इनमें कोई पढ़ाने लिखने वाला हो तो संविधान सभा के अंदर पंडित जवाहरलाल नेहरू के दिए हुए वक्तव्य को पढ़े। उन्होंने कहा था कि कभी भी जागरूक देश के नागरिक संविधान से बंधे नहीं रहते, वो हमेशा प्रगति करने की सोचते हैं, सुधार करने की सोचते हैं। तो उनकी जो बात है वो उनके नेता के कहे हुए शब्दों के खिलाफ है।
और भाई साहब, अभी मंजू शर्मा जी की अगर बात करें, जयपुर शहर से लोकप्रिय प्रत्याशी हैं और आप सब उनके साथ में लगे हैं रिकॉर्ड मतों से उनको जिताने के लिए, उस पर क्या कहेंगे?
देखिए, मंजू शर्मा जी के साथ में चार पांच विशेषताएं हैं। वो एक सुशिक्षित, चरित्रवान, कर्मठ, परिश्रमी और आदर्श राजनीतिक परिवार से जुड़ी हुई है। ऐसा परिवार, ऐसे उनके पिताजी मंत्री भंवरलाल जी शर्मा जैसा मंत्री खोजना ही देश भर में कठिन है, जो कभी मंत्री के बंगले में नहीं रहे, जिन्होंने कभी मंत्री की सुख सुविधाएं नहीं भोगी। तो ऐसे परिवार की बेटी अगर जीत के जाएगी सात लाख वोटों से, तो निश्चित रूप से जयपुर के विकास के लिए बहुत सारे कार्य होने हैं।
तो हमारे साथ गोपाल शर्मा जी बहुत बेबाकी से इन्होंने अपनी बात रखी। प्रताप सिंह खाचरियावास जी की ओर से रामनवमी का जो विरोध किया जा रहा है, भगवा झंडे जो उतार के कचरे के पात्र में डाले जा रहे हैं, गोपाल जी का साफ तौर पर कहना बहुत दुर्भाग्य है और अपने आप को राम का वंशज वो कहलाते हैं, तो इससे ज़्यादा दुर्भाग्य उनके लिए, उनकी पार्टी के लिए नहीं हो सकता। और आने वाले लोकसभा चुनावों में जनता सब देख रही है, जनता उचित इसका जवाब देगी। सहयोगी कैमरामैन अजय के साथ उमंग माथुर, जनता दरबार।